Hello everyone, welcome on my channel. आज के वीडियो में हम पिछले एक साल में इन्वायरमेंट से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS हैं उसको हम देखेंगे। और आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इन्वायरमेंट से एक या दो नंबर के क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं CURRENT AFFAIRS में। और अगर आपने ये पूरा वीडियो देख लिया तो आप अपने एग्जाम में एक से दो नंबर फिक्स कर सकते हैं और इससे बाहर जो है क्वेश्चन नहीं आएगा, इतना मैं एश्योर करता हूँ आपको। और इससे रिलेटेड जो PDF है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। तो बिना देर किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और पहला हम देखते हैं केरला लॉन्चेज ऑपरेशन अमृत। केरला ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया है जिसका नाम है अमृत। इसका जो है मेन एम क्या है इस ऑपरेशन का, तो इस ऑपरेशन का मेन एम है कि जो एंटीबायोटिक्स हम यूज करते हैं उसका ओवर यूज ना करें, क्योंकि ज़्यादा एंटीबायोटिक्स यूज करने से काफ़ी हेल्थ इशू होते हैं। इसलिए जो है केरला ने ये ऑपरेशन लॉन्च किया है और लोगों को जागरूक कर रहे हैं कि एंटीबायोटिक्स का यूज कम से कम किया जाए। और ये जो ऑपरेशन है वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है अमृत, तो केरला ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट के द्वारा ये लॉन्च किया गया है, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। और इस पिक्चर में जो है केरला की ये हेल्थ मिनिस्टर है, आप जो है इसका नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि क्या इनका नाम है। अगला है आपका century largest flood hits far north Queensland, यानी कि इस सेंचुरी का सबसे बड़ा फ्लड जो है आया है कहाँ पे, फार नॉर्थ क्वींसलैंड में। और ये जो बाढ़ आया है ये किसकी वजह से आया है, तो एक साइक्लोन, ट्रॉपिकल साइक्लोन है जिसका नाम है जैस्पर, इसकी वजह से जो है ये बाढ़ जो है ये फ्लड आया है कहाँ पे, क्वींसलैंड में। और इस सेंचुरी का जो है ये सबसे लार्जेस्ट फ्लड है, फूड नहीं होगा यहाँ पे, फ्लड होगा, ठीक। तो आप इसमें दो चीज ध्यान रखिएगा, कहाँ पे आया है तो फार नॉर्थ क्वींसलैंड जो कि कहाँ पे है, ऑस्ट्रेलिया में है। और ये साइक्लोन जिसकी वजह से ये आया है उसका नाम है जैस्पर, तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा। अगला है आपका ज़ॉम्बी डियर डिसीज स्प्रेड, यानी कि एक नया बीमारी जो है मार्केट में आया है और ये बीमारी जो है ब्रेन को अफेक्ट कर रहा है और इसका निक नेम जो है वो क्या दिया गया है, ज़ॉम्बी डियर डिसीज। और ये कहाँ पे फैल रहा है, तो ये वाइल्ड लाइफ यानी कि जो जानवर है उनमें फैल रहा है यूएसए में। और ऐसा खतरा बताया जा रहा है रिसर्चर्स के द्वारा कि ये जो है वाइल्ड लाइफ से यानी जानवरों से ह्यूमन में भी फैल सकता है, इंसानों में भी फैल सकता है। तो ये जो है काफ़ी important exam point of view से इसको ध्यान रखिएगा और इसका निकनेम ज़ॉम्बी डियर डिसीज है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला है आपका malaria landscape in 2022, India top South and South East Asia in recorded cases, यानी कि मलेरिया लैंडस्केप जो है 2022 का रिपोर्ट आया है। इसमें इंडिया जो है वो टॉप में है साउथ और साउथ ईस्ट एशिया में, जितने भी केसेज रिकॉर्ड हुए हैं। और इंडिया जो है और जितने भी मलेरिया केसेज वर्ल्ड वाइड फैले हैं उनमें से 66 परसेंट जो है, यानी कि 5.2 मिलियन केसेज जो है वो इस रीजन में रिपोर्ट किया गया है। और ये जो डाटा है ये किसका है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का डाटा है। तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा। और कमेंट बॉक्स में मुझे ये कमेंट करके बताइए कि मलेरिया जो है कौन से मॉस्किटो से फैलता है, और दूसरा ये बताइए कि डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। थोड़ा सर्च आप भी कीजिए, इससे क्या होता है कि जो चीज़ आप सर्च कर लेंगे वो आपके दिमाग में हमेशा के लिए बैठ जाता है। बताने के लिए मैं दो मिनट लगेगा, मैं इसे बता सकता हूँ आपको, पर वो ज़्यादा दिन आपको याद नहीं रहेगा। आप खुद से जब सर्च करेंगे तो आपको बहुत दिन तक वो चीज़ें याद रहेंगी। अगला है आपका global renewables and energy efficiency pledge. इसमें क्या हुआ है कि कॉप 28 की मीटिंग हो रही है, आपको पता होगा कहाँ पे हो रही है, यूएई में, यूनाइटेड अरब इमिरेट्स में जो है कॉप 28 की मीटिंग हो रही है। और इसमें जो है 118 कंट्रीज ने ये प्लेज लिया है कि हम जो है रिन्यूएबल एंड एनर्जी एफिशिएंसी चीज़ों का उपयोग करेंगे। इन्होंने ऐसा कसम खाया है। और ये ऐसा क्यों कर रहे हैं? आपको पता है कि क्लाइमेट चेंज जो है काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट कर रहा है वर्ल्ड को, तो क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए ये इतने कंट्रियों ने ये प्लेज लिया है। और इसमें जो है एक चीज़ और है कि इसमें जो गोल रखा गया है वो ये रखा गया है कि वर्ल्ड ग्रीन एनर्जी कैपेसिटी जो है ना उसको 11,000 गीगावाट जो है वो 2030 तक हम कर देंगे। और अभी जो ग्रीन एनर्जी है उसका ये ट्रिपल हो जाएगा। मतलब अभी मान लीजिए कि तीन चार हज़ार के आसपास जो है गीगावाट हम ग्रीन एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे हैं पूरा वर्ल्ड मिला के, इसको जो है ग्यारह हज़ार गीगावाट तक हमें 2030 तक ले जाना है। तो ये जितने फैक्ट्स हैं सारा याद रखिएगा, क्वेश्चन कहीं से भी फ्रेम किया जा सकता है। इसीलिए मैं आपको वन लाइनर क्वेश्चंस नहीं करवाता हूँ। वन लाइनर में मैं कितने क्वेश्चन आपको बताऊंगा, और इसमें जो है मैं पूरा डिटेल आपको बता देता हूँ। एक बार आप डिटेल देख लेंगे, वन लाइनर आएगा, आप इजीली जो है उसको कर पाएंगे। तो हमेशा जो है थ्योरी पढ़िए, ना कि वन लाइनर क्वेश्चन पढ़ के एग्जाम में जाइए। अगर वन लाइनर आप ज़्यादा पढ़ेंगे तो आपका सिलेक्शन मुश्किल है, नहीं होगा सिलेक्शन। अगला है आपका concern over Sijimali bauxite mines. Sijimali bauxite mines जो है वो खुलने वाला है कहाँ पे? Kalahandi and Rayagada district of Orissa में। और ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि जो लोकल विलेजर्स हैं, वहाँ के जो गांव वाले हैं आसपास के, वो इसको ऑब्जेक्ट कर रहे हैं सीजीमाली बॉक्साइट माइंस को, जो कि वेदांता लिमिटेड के द्वारा वहाँ पे प्रपोज किया हुआ है। और ये इसलिए ऑब्जेक्ट कर रहे हैं क्योंकि इससे जो है इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन होगा और लॉस ऑफ लाइवलीहुड होगा, इसलिए इन्होंने इसका ऑब्जेक्ट किया है। तो आपको इसमें ये ध्यान रखना है कि सीजीमाली बॉक्साइट माइन जो है वो उड़ीसा स्टेट में है और ये दो डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक।
अगला है आपका climate change performance index C C P I two thousand twenty four. Climate change performance index जो है 2024 आया। इसमें जो है इंडिया ने सिक्योर किया है seventh position in climate performance during 2022। ये 22 का रिपोर्ट है पर 24 में आया है, तो इंडिया ने सेवेंथ पोजीशन इसमें हासिल किया है। और इससे पहले जो है इंडिया एट्थ पोजीशन पे था, तो एट्थ से घट के सेवेंथ पे आ गया है, तो ये हमारे लिए अच्छी बात है। अगला है आपका Himalayan katabatic winds. Katabatic winds जो है ये अभी साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है और ये जो है क्या करेगा, temporarily slow down the impact of the global climate crisis. यानी जो ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है ना, ग्लोबल क्लाइमेट क्राइसिस से, उसको ये टेम्पोरली स्लो डाउन करेगा। कैसे करेगा? तो नाइट में क्या होता है कि माउंटेन में ऊपर जो है ना ठंडी काफ़ी होती है, जिससे विंड क्या होता है, हैवी हो जाता है, मतलब भारी हो जाता है। और भारी होने की वजह से विंड जो है नीचे आता है, मतलब कि कहाँ पे, ग्राउंड तरफ आता है। तो इससे क्या होगा कि टेम्पोरली ग्लोबल क्लाइमेट क्राइसिस है, ग्लोबल वार्मिंग जो है थोड़ा सा कम हो सकता है। तो ये साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है ये चीज़। तो आप ये विंड का नाम याद रखिएगा, कैटाबैटिक विंड्स इसको कहते हैं। अगला है आपका blue drop national report 2023। Blue drop national report जो है आया है 2023 और ये जो रिपोर्ट है वो कौन रिलीज करता है, तो ये रिलीज करता है department of water and sanitation, ये ध्यान रखिएगा। और इस रिपोर्ट में क्या आया है, तो इस रिपोर्ट में आया है कि साउथ अफ्रीका जो है ना, वहाँ पे ड्रिंकिंग वाटर का डिक्लाइन हुआ है 2014 से, ठीक। और वहाँ का जो ड्रिंकिंग वाटर है वो माइक्रोबायोलॉजिकली अनसेफ है कंजम्पशन के लिए, यानी काफ़ी सारा उसमें बैक्टीरिया और बायोलॉजिकल ऐसी चीज़ें हैं जिसके कारण से वो अनसेफ हो गया है पीने के लिए। तो ये जो है मेन है इस रिपोर्ट में, ठीक, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला है आपका Denmark launches green fuel alliance to boost sustainable energy partnership with India. Denmark ने लॉन्च किया है ग्रीन फ्यूल अलायंस और ये किसके साथ लॉन्च किया है, तो इंडिया के साथ मिलके इसने लॉन्च किया है। और इसका मेन मकसद है boost sustainable energy, sustainable energy को बूस्ट करना। और सस्टेनेबल एनर्जी होता क्या है, मतलब कि ग्रीन एनर्जी, ठीक। तो इससे जो है डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आएगा। अगला देखिए बाराकुडा। बाराकुडा क्या है, तो ये इंडिया का फास्टेस्ट सोलर इलेक्ट्रिक बोट है। बहुत सारे इलेक्ट्रिक बोट जो है इंडिया में बने हैं, लेकिन उसमें सबसे तेज चलने वाला ये बोट जो है ये बन गया है बाराकुडा। तो ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, बस नाम आप ध्यान रखिएगा इसका। ये देखिए पिक्चर में ये है बाराकुडा बोट। और बाराकुडा जो है नाम रखा गया है, ये एक फिश मछली प्रजाति है, उसका नाम बाराकुडा है, उसी के नाम पे इसे रखा गया है।
अगला है आपका व्हाट आर प्लास्टिक रॉक्स. अभी जो है न्यूज़ में चल रहा है प्लास्टिक रॉक्स। तो ये प्लास्टिक रॉक्स होते क्या हैं? तो ये जो है एक पिक्यूलर टाइप के रॉक है जो प्लास्टिक कंटेन करते हैं। देखिए जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये प्लास्टिक जो काफ़ी पुराने हो जाते हैं ना, तो कुछ रिएक्शन वेक्शन करके ये रॉक का शेप ले लेते हैं। और ये जो है भी डिस्कवर किया गया है ग्लोबली, मैक्सिमम जगह पे जो है ये डिस्कवर किया गया है और ये एक अच्छा संकेत नहीं है। इससे हमें ये पता चल रहा है कि देखिए कितना ज़्यादा प्लास्टिक पॉल्यूशन हो रहा है कि ये जो है रॉक में कन्वर्ट होता जा रहा है। अगला है आपका Indian scientist develop eco friendly solar cell material, यानी कि भारतीय वैज्ञानिकों ने एक नया सोलर सेल मटेरियल डेवलप किया है जो कि इको फ्रेंडली है। और ये जो है पहले टॉक्सिक लेड मटेरियल का यूज करते थे सोलर सेल को बनाने में, लेकिन अब जो है उसकी जगह पे ये ग्रीन मैग्नीशियम यूज करेंगे। तो ये आप इसमें ध्यान रखिएगा कि लेड की जगह मैग्नीशियम का अब यूज होगा, जिससे क्या होगा, ये इको फ्रेंडली रहेगा। लेड क्या होता है, इको फ्रेंडली नहीं है लेड, तो ये ग्रीन मैग्नीशियम इको फ्रेंडली है। अगला है आपका shark meat consumption surges in India, यानी इंडिया में जो है शार्क मछली का मीट का कंजम्पशन जो है वो बढ़ गया है, ऐसा रिपोर्ट आया है अभी। तो एक new study found that shark and ray meat, shark और रे का मीट जो है वो पहले क्या होता था, पहले के ट्राइबल कम्युनिटी या जो ऐसे लोग जो समुद्र के किनारे रहते थे वही खाते थे, कोस्टल एरिया में जो रहते थे, लेकिन अभी जो है रेस्टोरेंट्स में ये शार्क मीट का कंजम्पशन बढ़ गया है। अगला है आपका study founds abundant micro and nano plastic in bottle water. जो पानी आप पीते हैं ना, बॉटल वाले पानी, जो पैक्ड पानी आते हैं बाजार में, तो एक स्टडी में ये पाया गया है कि इन बॉटल वाटर में खूब सारे माइक्रो एंड नैनो प्लास्टिक्स जो हैं वो पाए जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, कैंसर हो सकता है। ठीक, तो आप सोचते हैं कि बॉटल वाटर सेफ है, तो नहीं, एक स्टडी ऐसा किया गया है जिसमें ये पता चल रहा है कि ये भी सेफ नहीं है, खूब सारे माइक्रो और नैनो पार्टिकल्स जो हैं इसमें रहते हैं। अगला है आपका first polar bear death from bird flu, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। पहला जो है पोलर बियर का डेथ हुआ है किस वजह से, बर्ड फ्लू की वजह से। और ये जो है हाईली पैथोजेनिक एवियन इन्फ्लुएंजा है, एच पी ए आई, जिसको बर्ड फ्लू कहा गया है। और ये जो है पोलर बियर पॉपुलेशन को अफेक्ट किया है और पहला पोलर बियर का डेथ हुआ है कहाँ पे, नॉर्दर्न मोस्ट अलास्का में इसका डेथ हुआ है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखिएगा इसमें। नेक्स्ट है आपका 2023 smashes temperature record amid accelerating climate change, यानी 2023 ने जो है सारे टेम्परेचर के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं और 2023 जो है वो हॉटेस्ट कैलेंडर ईयर रहा है globally since instrumental record began in 1850।
यानी कि 1850 से जब ये रिकॉर्ड किया गया है टेम्परेचर, तब से जो है आज तक का सबसे हॉटेस्ट, सबसे गर्म जो ईयर रहा है वो 2023 रहा है। तो सोचिए कि क्लाइमेट चेंज जो है कितना इफेक्ट कर रहा है। तो हमें जो है हर एक चीज़ में ध्यान देना है, रिन्यूएबल एनर्जी का यूज़ करना है, लाइट वाइट जो है हमें ऑफ करना है, जो हम कर सकते हैं, कम से कम एनर्जी का कंजम्पशन करना है। तो सब अगर थोड़ा-थोड़ा भी अपना पार्टिसिपेशन देंगे तो ओवरऑल ये बहुत बड़ा इफेक्ट जो है लाएगा हमारे ग्लोबल वार्मिंग पे। अगला है आपका conjoined silver line, new butterfly species with silver lined wings, यानी कि एक नया बटरफ्लाई का स्पीसीज का खोज हुआ है जिसका जो विंग्स है ना वो सिल्वर लाइंड है। देखिए जैसा इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, और इसका नाम दिया गया है को ज्वाइंट सिल्वर लाइन। और ये कहाँ पे पाया गया है, तो ये कोडागू डिस्ट्रिक्ट जो कि कर्नाटका में है और वेस्टर्न घाट बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है वो, वहाँ पे ये पाया गया है। और 1970 के बाद ये पहली बार ये जो, अ, बटरफ्लाई है इसको देखा गया है। अगला है आपका world first trans Atlantic flight using 100% green fuels takes off, यानी वर्ल्ड का पहला ट्रांस अटलांटिक फ्लाइट जो है वो टेक ऑफ किया गया है और ये जो है 100% ग्रीन फ्यूल पे चलता है। और ये जो कंपनी इसको बनाई है वो उसका नाम है वर्जिन अटलांटिक कंपनी का नाम है, and made history with the world first trans Atlantic flight powered by 100% sustainable aviation fuel. 100% इसमें सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल का यूज हुआ है। और इस फ्लाइट का नाम जो है वो रखा गया है फ्लाइट 100। तो ये भी ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। और ये डिपार्ट किया गया लंदन हीथ्रो एयरपोर्ट से और ये जाएगा कहाँ तक, न्यूयॉर्क का John F Kennedy international airport तक, इसके बीच में ये उड़ेगा। अगला है आपका investment of dollar thirteen point five trillion needed for sustainable transition by 2050, WEF report. World Economic Forum WEF का एक रिपोर्ट आया है जिसमें ये कहा गया है कि साढ़े तेरह लाख ट्रिलियन डॉलर जो है ना वो रिक्वायर्ड है 2050 तक सस्टेनेबल ट्रांजिशन के लिए, सस्टेनेबल एनर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए। तो साढ़े तेरह ट्रिलियन डॉलर जो है वो इन्वेस्ट करना पड़ेगा 2050 तक for sustainable and carbon neutral free future, carbon neutral free future के लिए हमें। तो ये जो अमाउंट है ये ध्यान रखिएगा। और ये रिपोर्ट किसका है, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का रिपोर्ट है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। और इस पे मैंने एक वीडियो भी बनाया है, जितने भी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है उनके हेडक्वार्टर कहाँ पे है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाके उसे आप देख सकते हैं।
अगला है आपका सोराइया पुंडुआना। ये जो है एक रेयर डिस्कवरी है और ये कहाँ पे मिला है? ये मणिपुर में। और ये है क्या? सौरिया पुंडुआना, तो एक तरह का ये फ्लावर है जो कि International Union for Conservation of Nature IUCN जो होता है ना, उसके रेड लिस्ट में है। और ये जो है फ़र्स्ट टाइम खोजा गया है कहाँ पे? मणिपुर में, ठीक। और मणिपुर के कौन से डिस्ट्रिक्ट में? तो तामेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे जो है इसे खोजा गया है। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अगला है आपका Indian Green Building Council IGBC introduce NEST initiative for sustainable housing. यानी कि आईजीबीसी जो है इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल, इन्होंने एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है जिसका नाम है नेस्ट। और ये किसके लिए? सस्टेनेबल हाउसिंग के लिए। इसको समझिए, मान लीजिए कि कोई घर बना या कोई बिल्डिंग बनी, तो उसमें जो है ये देखा जाएगा कि ये बिल्डिंग बनाने में कितना ज़्यादा इको फ्रेंडली चीज़ों का यूज किया गया है और इस बिल्डिंग को बनाने में इन्वायरमेंट को कितना कम नुकसान हुआ है। तो जितना कम नुकसान होगा इन्वायरमेंट को बिल्डिंग को बनाने में, तो उसे जो है उतना हाई रेटिंग दिया जाएगा इस इनिशिएटिव के अंतर्गत। तो इसका मेन इनिशिएटिव यही है कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली जो है कंस्ट्रक्शन किया जाए। अगला है आपका Dominica creates world first marine protected area for sperm whales. Dominica जो है एक कैरेबियन आइलैंड है और इसने जो है स्पर्म वेल्स को बचाने के लिए इसने क्या किया है, प्रोटेक्टेड एरिया बनाया है। और इस पिक्चर में देखिए ये है स्पर्म वेल्स और इसको जो है बचाने के लिए ये इनिशिएटिव डोमिनिका आइलैंड के द्वारा लिया गया है। तो काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है और ये जो है इंडेंजर्ड स्पाइसेज है, लुप्त होने की कगार पे है, तो इसको ये बचाएँगे। अगला है आपका स्टेट ऑफ इंडिया बर्ड्स 2023। ये एक रिपोर्ट आया है स्टेट ऑफ इंडिया बर्ड 2023 और इसके अंतर्गत जो है 60% of bird species in India declined over 30 years, यानी कि पिछले 30 सालों में 60% बर्ड के जो स्पीसीज हैं उसमें डिक्लाइन आया है, उसमें गिरावट आई है। और ये जो रिपोर्ट है इसका जो टाइटल है वो है state of India's bird 2023 range trend and conservation status. और इसके अंतर्गत जो है 338 बर्ड स्पीसीज जो है स्टडी किया गया है और इसमें जो है पता चला है कि 60% बर्ड स्पीसीज जो है वो डिक्लाइन हो गए हैं ओवर लास्ट 30 इयर्स, पिछले 30 सालों में। तो ये जो है काफ़ी बुरी खबर है, इन्वायरमेंट को जो हम नुकसान पहुँचा रहे हैं उसकी वजह से इनमें जो है इतना डिक्लाइन आया है। उसके बाद जो है ये जो रिपोर्ट है वो तेरह ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा पब्लिश किया जाता है, जिसमें जो है मेन जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो है बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी, जिसे बी एन एच एस के नाम से हम जानते हैं, और उसके बाद है the Wildlife Institute of India and Zoological Survey of India. ये तीन जो है मेन है, इसके अलावा दस और ऑर्गेनाइजेशन है, ये सब मिल के जो है ये रिपोर्ट जारी करते हैं।
तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये सारी चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन कहीं से भी फ्रेम किया जा सकता है। अगला है आपका बैटिलिपेस कलामी। ये जो है एक नया मैरीन स्पीसीज खोजा गया है और ये किसके द्वारा खोजा गया है? तो ये department of marine biology of the Kochi university of science and technology, इसे क्यूसेट कहते हैं, इनके द्वारा ये जो है खोजा गया है ये नया स्पीसीज। और ये जो स्पीसीज है ये मैरीन टार्डिग्रेड फैमिली से जो है ये बिलोंग करता है और इसका नाम जो है हमारे जो फॉर्मर प्रेसिडेंट और साइंटिस्ट जो रहे हैं एपीजे अब्दुल कलाम, उनके नाम पे इसे किया गया है। यह है ना लास्ट में कलामी, अब्दुल कलाम के नाम पे इसे नाम दिया गया है, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ में कहाँ पे ये खोजा गया है, तो ये तमिलनाडु में खोजा गया है, ठीक, तो स्टेट भी ध्यान रखिएगा। अगला है आपका scientist discover new pangolin species named Manis mysteria. Scientist लोगों ने जो है पेंगोलिन का एक नया स्पीसीज को खोजा है जिसका नाम है मैनिस मिस्टेरिया। और ये जो है नाइन्थ पेंगोलिन स्पीसीज है पूरे वर्ल्ड में और फिफ्थ एशियन पेंगोलिन है, एशिया का पांचवा और पूरे वर्ल्ड का नौवां, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। अगला है आपका 108 फाउंडेशन डे मनाया गया, किसका? Zoological survey of India ZSI का। और ये कब मनाया गया? फर्स्ट जुलाई को। 1916 में जो है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी फर्स्ट जुलाई को, इसीलिए हर एक साल जो है फर्स्ट जुलाई को हम फाउंडेशन डे मनाते हैं जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का। और इस बार जो है यूनियन मिनिस्टर भूपेंद्र यादव, जो ministry of environment forest and climate change के मिनिस्टर हैं, इन्होंने जो है इस प्रोग्राम को इनॉग्रेट किया। और इसमें जो है स्पेशल फोकस दिया गया किस पे? मिशन लाइफ पे, यानी life style for environment, environment के लाइफ स्टाइल को ज़्यादा फोकस दिया गया। और ये कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया? तो निको पार्क है कोलकाता में, वहाँ पे ये सेलिब्रेट किया गया। उसके अलावा जो है इनॉग्रेशन हुआ इसमें एनिमल टैक्सोनॉमी समिट ATS 2023 का, जो कि पहली बार ऐसा हमारे कंट्री में हुआ है। और ये जो है ऑर्गेनाइज किया गया किसके द्वारा? जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा ही, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। और यहाँ पे एक पब्लिकेशन भी रिलीज किया गया जिसका नाम दिया गया 75 एंडेमिक बर्ड्स ऑफ इंडिया, ये पब्लिकेशन भी रिलीज किया गया यहाँ से, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। अगला है आपका new species of jumping spider found in Mumbai. Jumping spider जो होता है उसका नया स्पीसीज जो है उसका खोज हुआ है कहाँ पे? मुंबई में। और इसका नाम दिया गया है हासारियस मुंबई, मुंबई के नाम पे ही नाम किया गया है, तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको इसको याद रखने में। अगला है आपका new species of green tree frog discovered from NTR Arunachal Pradesh, यानी कि ग्रीन ट्री फ्रॉग का नया स्पीसीज का एक खोज हुआ है और ये कहाँ पे हुआ है? अरुणाचल प्रदेश में। और इसका नाम दिया गया है पटकाई ग्रीन ट्री फ्रॉग। और पटकाई क्यों नाम दिया गया है? क्योंकि पटकाई हिल्स है ना वहाँ पे, उसी के नाम पे ये नामकरण इसका किया गया है। और ये जो एनटीआर है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो नाम दाफा टाइगर रिजर्व।
नामदाफा टाइगर रिजर्व जो कि अरुणाचल प्रदेश में है, यहीं पे ये स्पीसीज का खोज किया गया है। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा कि ये टाइगर रिजर्व कहाँ पे है। क्वेश्चन इससे भी फ्रेम किया जा सकता है। अगला है आपका new eel species discovered from Palur canal that is Orissa. नया ईल का एक स्पीसीज डिस्कवर किया गया है पलूर कनाल से, जो कि उड़ीसा में है। तो दो क्वेश्चन होते हैं, एक नया जो ईल स्पीसीज है, दूसरा पलूर कनाल कहाँ पे है, तो उड़ीसा में है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। और इसका नाम क्या दिया गया है, तो इसका नाम है पिसोडोनोफिस कलिंगा, ये नाम दिया गया है। कलिंगा जो है उड़ीसा का पुराना नाम है, तो उसी के नाम पे इसे नामकरण इसका किया गया है। तो आपको ये भी याद करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। और ये जो है किसके द्वारा खोजा गया, तो scientist of zoological survey of India के द्वारा जो है ये स्पीसीज खोजा गया है, जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं। अगला है आपका GCC Araku coffee from Andhra Pradesh get organic certificate. और जीसीसी क्या होता है, तो ये है गिरिजन कोऑपरेटिव कॉरपोरेशन, और इनको जो है कॉफ़ी के लिए और पीपर के लिए, दोनों के लिए ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट दिया गया है। यानी जो कॉफ़ी ये प्रोड्यूस करते हैं, जो पीपर ये प्रोड्यूस करते हैं, पीपर क्या होता है, काली मिर्च, वो ऑर्गेनिक है, ठीक, तो उसका सर्टिफिकेट इन्हें दिया गया है। और ये जो सर्टिफिकेट है ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट, ये किसके द्वारा दिया जाता है, तो ये agricultural and process food product export development authority A P E D A के द्वारा ये दिया जाता है। तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। अगला है आपका मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट जो है puts Neela Kurinji on the list of protected plant, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने नीला कुरुंजी एक पौधा होता है जिसको इन्होंने प्रोटेक्टेड प्लांट के लिस्ट में डाल दिया है। और ये जो है schedule three of wild life protection act 1972 के तहत जो है इसको प्रोटेक्टेड प्लांट के लिस्ट में डाला गया है। और इस पिक्चर में देखिए ये है नीला कुरुंजी प्लांट, ठीक, इस तरह के काफी फूल होते हैं पहाड़ों में, आपने देखा होगा। अगला है आपका Norway archaeologist find world's oldest rune stone, यानी नॉर्वे के आर्कियोलॉजिस्ट ने जो है वर्ल्ड का सबसे पुराना र्यून स्टोन जो है उसको पाया है, उनको मिला है, डिस्कवर किया है उसको। और ये जो इंस्क्रिप्शन है ये 2000 साल पुराना है, ठीक, जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं यही है र्यून स्टोन, ये 2000 साल पुराना है और नॉर्वे के आर्कियोलॉजिस्ट ने इसे खोजा है। अगला है आपका new plateau housing 76 species of plants and shrubs discovered in Maharashtra, यानी कि महाराष्ट्र में एक नया प्लेटू जो है उसका डिस्कवर किया गया है जिसमें 76 species of plants and shrubs जो है वहां पे नए पाए गए हैं। और ये जो प्लेटू है वो किसके द्वारा डिस्कवर किया गया है, तो Agharkar research institute ARI इसके द्वारा ये डिस्कवर किया गया है। और ये जो है कहाँ पे है, तो मंजारे विलेज जो कि थाने डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में है, वहाँ पे ये प्लेटू है। तो इसमें जो है आपसे क्वेश्चन एग्जाम में ऐसे ही पूछेगा कि एक नया प्लेटू जहाँ पे 76 species of plant and shrubs discover किए गए हैं वो किस स्टेट में है, तो महाराष्ट्र, आप इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन बस ऐसे ही फ्रेम हो सकता है इसमें। अगला है आपका एशियन वाटर बर्ड सेंसस 2023।
एशिया का वाटर बर्ड सेंसस हुआ 2023 और उसकी रिपोर्ट में क्या क्या आई तो देखिए 52 avian species were observed in the Asian water bird census 2023 यानी कि बावन जो है टोटल जो है बर्ड के स्पीसीज ऑब्जर्व किए गए इस वाटर बर्ड सेंसस में। और ये सेंसस कहाँ पे किया गया? तो ये सेंसस किया गया यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख में, ठीक, पहला है। दूसरा पॉइंट है इसमें the census was organised by Himalaya project and the department of wild life protection of Ladakh. ये जो सेंसस है वो ऑर्गेनाइज किया गया हिमालय प्रोजेक्ट और department of wild life protection of Ladakh के द्वारा, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें Himalaya project is a joint project by United Nation Development Programme and Ministry of Environment. Himalaya project जो है एक ज्वाइंट प्रोजेक्ट है यूएनडीपी और मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट इन दोनों का, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसमें सारी चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा। अगला है आपका first Sundarban bird festival. Sundarban में पहला जो है बर्ड फेस्टिवल हुआ और इसमें जो है 145 डिफरेंट बर्ड स्पीसीज जो है वो देखे गए और ये जो है ऑर्गेनाइज किया गया Sundarban tiger reserve and south 24 Parganas division of West Bengal forest department के द्वारा, इन दोनों के द्वारा ये बर्ड फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया। और Z S I zoological survey of India के स्टडीज के अनुसार टोटल ऑफ 428 बर्ड स्पीसीज जो है वो पाए गए हैं कहाँ पे, सुंदरबन बायोस्फीयर रिजर्व में। तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला है आपका scientist discovered a new beetle species named Omorgus khandes, यानी कि साइंटिस्ट ने जो है बीटल का नया स्पीसीज डिस्कवर किया है जिसका नाम है ओमोर्गस खांडेस और ये डिस्कवर किया गया है पुणे महाराष्ट्र में। और ओमोर्गस खांडेस जो है एक नया बीटल स्पीसीज है किस फैमिली का, ट्रोगीडे फैमिली का, ट्रोगीडे फैमिली का जो है ये स्पीसीज है, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका होराग्लैनिस पॉपुली। ये क्या है, तो ये एक नया कैटफिश स्पीसीज है जिसका कोई आई नहीं है, आंख नहीं है, और ये डिस्कवर किया गया है कहाँ पे, केरला में। काफी इंपॉर्टेंट है ये, ऐसा कैटफिश है जिसका आंख ही नहीं है, देख रहे हैं आंख नहीं है ना इसका, और इसका नाम भी आप ध्यान रखिएगा होराग्लैनिस पॉपुली इसका नाम है। नेक्स्ट है आपका Veerangana Durgavati tiger reserve. Veerangana Durgavati tiger reserve जो है ये सातवां टाइगर रिजर्व हो गया है कहाँ का, मध्य प्रदेश का। और ये जो टाइगर रिजर्व है ये फैला हुआ है Sagar, Damoh and Narsinghpur district of Madhya Pradesh में। ये तीनों डिस्ट्रिक्ट में ये tiger reserve Veerangana Durgavati tiger reserve फैला हुआ है, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन यहाँ से भी फ्रेम हो सकता है कि कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में ये जो टाइगर रिजर्व है वो फैला हुआ है।
अगला है आपका मिथुन फ़ूड एनिमल टैग। मिथुन जो है क्या है, एक जानवर है और इसे जो है फ़ूड एनिमल टैग मिल गया है, यानी कि ये खाने के लिए सेफ़ है, इसका जो मांस है हम खा सकते हैं। और ये जो मिथुन है ये नॉर्थ ईस्ट में ज़्यादा पाया जाता है ये एनिमल, और इसको जो है ये फ़ूड टैग किसके द्वारा दिया गया है, तो food safety and standard authority of India FSSAI के द्वारा ये टैग दिया गया है कि ये खाने के लिए सेफ़ है। अगला है आपका twenty ninth world ozone day 2023। 2023 में जो है वर्ल्ड ओजोन डे मनाया गया और ये इस साल का उनतीसवां वर्ल्ड ओजोन डे था और ये सेलिब्रेट किया जाता है 16 सितंबर को हर एक साल। और इस बार का जो थीम था वर्ल्ड ओजोन डे का वो था Montreal protocol fixing the ozone layer and reducing climate change, ये इसका थीम था। तो थीम भी ध्यान रखिएगा। और एक चीज ध्यान रखिएगा इसमें, किगाली एग्रीमेंट और वियना कन्वेंशन, ये जहां भी आए आप समझ जाइएगा ओजोन से ये रिलेटेड है। नेक्स्ट है आपका world lion day. World lion day मनाया गया और ये जो है टेंथ अगस्त को हर एक साल मनाया जाता है वर्ल्ड लायन डे, और इसका कोई ऑफिशियल थीम नहीं था इस साल का, पर ये डेट आप जरूर ध्यान रखिएगा कि वर्ल्ड लायन डे कब मनाया जाता है। नेक्स्ट है आपका international tiger day. International tiger day जो है वो 29 जुलाई को हर एक साल मनाया जाता है और इंटरनेशनल टाइगर डे का भी कोई ऑफिशियल थीम नहीं था इस साल का, ठीक, तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा। अगला है आपका Tungareshwar wild life sanctuary. Tungareshwar wild life sanctuary जो है ये भी न्यूज़ में था और ये कहाँ पे है, तो ये लोकेटेड है पालघर डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र में, जो कि 75 किलोमीटर मुंबई से दूर है, ठीक। और ये न्यूज़ में क्यों था, तो यहाँ पे 4.6 किलोमीटर लॉन्ग अंडरग्राउंड टनल जो है यहाँ पे बनाया गया है टुंगारेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से, तो इसलिए जो है ये न्यूज़ में था। तो आप इसमें इतना ही ध्यान रखिए कि टुंगारेश्वर जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये कहाँ पे लोकेटेड है, तो पालघर डिस्ट्रिक्ट जो कि महाराष्ट्र में है वहाँ पे ये लोकेटेड है। क्योंकि जो चीज़ें न्यूज़ में रहती है ना, क्वेश्चन वहीं से फ्रेम कर देता है एग्जामिनर। अगला है आपका गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी जो है न्यूज़ में था अभी, और ये जो है कहाँ पे सिचुएटेड है, तो ये है northern boundary of the Mandsaur and Neemuch district in MP. MP में ये दो डिस्ट्रिक्ट हैं, उनके बाउंड्री पे ये Gandhi Sagar wild life sanctuary situated है। और ये न्यूज़ में क्यों है, तो इंडिया जो है इंपोर्ट कर रहा है चीता, और ये चीता साउथ अफ्रीका से आएगा, और ये जो साउथ अफ्रीका से चीता आएंगे ना वो यहीं पे रखे जाएंगे, इसलिए जो है ये न्यूज़ में है गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। अगला है आपका भोज वेटलैंड। भोज वेटलैंड भी अभी न्यूज़ में है और ये कहाँ पे है, तो ये भोपाल में है। तो ये न्यूज़ में क्यों है, तो देखिए एनजीटी है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, जो कि ऑर्डर किया है एमपी गवर्नमेंट को to stop the operation of cruise vessel as well as other motor propelled boat in the Bhoj wetland. यानी कि जो भी क्रूज वेसल और मोटर बोट चल रहा है भोज वेटलैंड में, उसको बोला है एनजीटी ने कि स्टॉप करो, उसको मत चलाओ उसमें, वहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है उसको नुकसान पहुँच रहा है उससे। और एनजीटी के चेयरमैन कौन है? तो वह है जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तवा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है एनजीटी का चेयरपर्सन कौन है। अगला है आपका तामपारा लेक। तामपारा लेक कहाँ पे है? उड़ीसा में है। तो एक क्वेश्चन तो यही बन गया कि तामपारा लेक है कहाँ, तो उड़ीसा में है। और ये अभी न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि एनजीटी ने, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने ये बोला है कि भैया इसमें जो इलीगल कंस्ट्रक्शन इस लेक के आसपास जो हो रहा है ना, उसको बिल्कुल बंद करो, ठीक। इससे भी वहाँ की बायोडाइवर्सिटी को नुकसान पहुँच रहा है, तो इसलिए ये न्यूज़ में है। अगला है आपका धौलपुर करावली टाइगर रिजर्व। ये जो टाइगर रिजर्व है ये पांचवा टाइगर रिजर्व हो गया है कहाँ का? राजस्थान का। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये Dholpur Karauli tiger reserve, fifth tiger reserve है राजस्थान का। अगला है आपका Pench tiger reserve. Pench tiger reserve कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। तो एक क्वेश्चन तो यही बन जाता है। और इसमें जो है इंट्रोड्यूस किया गया है साइकिल सफारी। ये पहली बार ऐसा है कि साइकिल सफारी जो है इंट्रोड्यूस किया गया है किसी भी टाइगर रिजर्व में, और ये पेंच टाइगर रिजर्व में किया गया है। अगला है आपका नमो 108। ये क्या है? तो एक new variety of lotus flower, lotus flower का यानी कमल के फूल का एक नया वैरायटी है जिसका नाम दिया गया है नमो 108। नमो 108 क्यों नाम दिया गया है? क्योंकि इसमें जो पेटल्स है ना, पंखुड़ी, वो कितने हैं? 108 पंखुड़ियां हैं इसमें। और ये जो है डेवलप किया गया है Lucknow based C S I R N B R I के द्वारा। एन बी आर आई क्या होता है? नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा ये डेवलप किया गया है। अगला है आपका one sun one world one grid initiative. One sun one world one grid initiative जो है, ये इनिशिएटिव किसके द्वारा लिया गया है? तो इंडिया और यूके के द्वारा ये इनिशिएटिव जो है लिया गया है। और ये लॉन्च किया गया कब? 2021 में। और इस इनिशिएटिव के तहत क्या किया जाएगा? तो एक ट्रांसनेशनल ग्रिड जो है वो डेवलप किया जाएगा और उसमें क्या होगा कि सोलर एनर्जी से जो है बिजली बनाया जाएगा और उस बिजली को पूरे वर्ल्ड में जो है ट्रांसफर किया जाएगा। तो बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है ये। और इससे रिलेटेड एक कॉन्फ्रेंस हुआ जिसका नाम है transnational interconnection for one sun one world one grid, जिसको शॉर्ट फॉर्म में O S O W O G के नाम से हम जानते हैं। और ये कहाँ पे हेल्ड हुआ? ये न्यू दिल्ली में हेल्ड हुआ। तो ये भी ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला है आपका world biofuel day. World biofuel day जो है वो हर एक साल 10 अगस्त को मनाया जाता है। और इस बार का जो थीम था वो था biofuels towards a carbon neutral world. ये इस बार का थीम था 2023 का। अगला है आपका ग्लोबल बायोफ्यूल्स अलायंस, काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से।
ये जो है इंडिया, ब्राजील और यूएसए जो है इसके फाउंडिंग मेंबर है इस अलायंस के, ग्लोबल बायोफ्यूल्स अलायंस के। तो ये तो आप ध्यान रखिएगा ही, इंडिया, ब्राजील और यूएसए, आई बी यू, ये जो है इसके फाउंडिंग मेंबर्स हैं। और इसका एम क्या है? To facilitate the adoption of biofuels, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा बायोफ्यूल्स को एडॉप्ट करना ताकि एनवायरनमेंट में कम से कम इमिशन हो, इसका मेन एम है। और ये जो है अभी न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि अभी जो है जी ट्वेंटी जो मीटिंग हुई इंडिया में, उसमें 19 कंट्रीज और 12 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने एग्री किया है कि हम भी जो है इस अलायंस को ज्वाइन करेंगे, जिसमें कि जी ट्वेंटी मेंबर्स भी हैं और non G twenty members country भी इसमें हैं, इस 19 कंट्रीज में। तो ये जो है काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा देश और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन कर रहे हैं, तो ये सक्सेस होगा और इससे क्या होगा कि इमिशन कम होगा और इन्वायरमेंट कम गंदा होगा। अगला है आपका गृहा। गृहा क्या है? तो यह है green rating for integrated habitat assessment. जैसे शुरुआत में मैंने आपको बताया था ना, नेस्ट, नेस्ट क्या कर रहा था, कोई भी बिल्डिंग को एसेस कर रहा था कि कितना जो है इको फ्रेंडली चीज़ें इसमें यूज हुई है और इस बिल्डिंग को बनाने में कितना कम नुकसान एनवायरनमेंट को हुआ है। तो उसी तरह का ये भी इनिशिएटिव है गृहा। और ये जो है डेवलप किया गया है टेरी के द्वारा, the energy and resource institute के द्वारा ये डेवलप किया गया है। और गृहा क्या करेगा, तो ये एनालाइज करेगा building resource consumption, waste generation and overall environmental impact. Building से जो रिसोर्स कंजम्पशन है, वेस्ट जनरेशन जो हो रहा है और उसका जो है एनवायरनमेंट पे ओवरऑल क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, और ये सब एनालाइज करने के बाद रेटिंग दिया जाएगा उस बिल्डिंग को, ठीक, कि वो ग्रीन बिल्डिंग है कि नहीं। अगला है आपका Kampala declaration on climate change. Kampala declaration जो है साइन किया गया क्लाइमेट चेंज पे, और इस डिक्लेरेशन में क्या बताया गया कि relationship between human mobility, migration and climate change, यानी कि क्या रिलेशन है ह्यूमन मोबिलिटी का, जो ह्यूमन जो है एक जगह से दूसरे जगह जो माइग्रेट कर रहे हैं और क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है उनके बीच में क्या रिलेशन है। और ये जो कंपाला डिक्लेरेशन है ये 48 अफ्रीकन नेशंस के द्वारा साइन किया गया, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला है आपका Bindeshwar Pathak passed away recently. Bindeshwar Pathak की हाल में ही मृत्यु हुई है और ये कौन थे, तो इन्हें जाना जाता था toilet man of India, toilet man of India के नाम से इन्हें जाना जाता था। और जो सुलभ इंटरनेशनल टॉयलेट आपने देखा होगा उसके ये फाउंडर थे, इन्होंने उसकी स्थापना की थी और इसके लिए जो है इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया 1991 में। तो ये सारी चीज़ें आप इनके बारे में ध्यान रखिएगा, एक नए क्वेश्चन इनके बारे में जरूर पूछा जाएगा अभी आने वाले आपके एग्जाम्स में। अगला है आपका रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व।
ये जो है अभी न्यूज़ में है क्योंकि रिसेंटली जो है इसे टाइगर रिजर्व का टैग मिला है। और ये कहाँ पे सिचुएटेड है? रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व, तो ये राजस्थान में सिचुएटेड है। और मेज रिवर जो है ना इससे पार करती है इस टाइगर रिजर्व से, और मेज रिवर चंबल रिवर की जो है ट्राइब्यूटरी है। तो ज्योग्राफी के क्वेश्चंस भी यहाँ पे बन सकते हैं, ठीक, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। अगला है आपका world wild life day. World wild life day जो है कब मनाया जाता है? तो ये थर्ड मार्च को मनाया जाता है हर एक साल। और इस बार का थीम क्या था? तो थीम था partnership for wild life conservation, इस बार का थीम था, तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका world wetlands day. World wetland day कब मनाया जाता है? तो सेकेंड फरवरी को मनाया जाता है हर एक साल। काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में इसको पूछा गया है कि वर्ल्ड वेटलैंड डे कब मनाया जाता है। और इस बार का थीम क्या था? तो थीम था it's time for wetland restoration, ठीक, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। अगला है आपका world environment day, most important, ये भी बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। और ये जो है सेलिब्रेट किया जाता है फिफ्थ जून को हर एक साल। और इस बार का थीम क्या था? तो थीम था सॉल्यूशन टू प्लास्टिक पॉल्यूशन, इस बार का थीम था, तो थीम भी ध्यान रखिएगा। अगला है आपका इंटरनेशनल लियोपार्ड डे 2023। ये क्वेश्चन अभी तक नहीं पूछा गया है, हो सकता है अभी आने वाले एग्जाम में आपसे ये क्वेश्चन पूछ ले कि लियोपार्ड डे हम कब मनाते हैं। तो ये जो है थर्ड मई को हम हर एक साल लियोपार्ड डे मनाते हैं। अगला है आपका Kerala has become the first state of India to adopt water budget. Kerala जो है इंडिया का पहला स्टेट बन गया है जिसने वाटर बजट को एडॉप्ट किया है, ठीक। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, कौन से स्टेट ने वाटर बजट को एडॉप्ट किया है। ऑप्शंस में आपको स्टेट के नाम दिए रहेंगे, तो केरला आप टिक कर लीजिएगा। अगला है आपका Sanchi become India first solar city. Sanchi कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। ये इंडिया का पहला सोलर सिटी बन गया है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और सीएम शिवराज सिंह चौहान जो है इसको इनॉग्रेट किए। और सांची कहाँ पे सिचुएटेड है? तो ये रायसेन डिस्ट्रिक्ट एमपी मध्य प्रदेश में ये सिचुएटेड है। तो डिस्ट्रिक्ट का भी नाम ध्यान रख सकते हैं आप। अगला है आपका न्यूट्री गार्डन प्रोजेक्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इस प्रोजेक्ट के तहत क्या किया जाता है कि आपके आसपास का जो एरिया है ना, घर के आसपास का जो खाली जमीन है, उसमें जो है प्लांटिंग और हार्वेस्टिंग किया जाता है न्यूट्रिएंट रिच क्रॉप्स का। जैसा कि आप इस पिक्चर में देखिए, ये आसपास का एरिया जो है ये खाली है, तो इसको ये साफ सुथरा करके और इसमें ये जो है न्यूट्रिएंट रिच क्रॉप्स जो है रोपते हैं और उससे जो है जो आसपास की फैमिली है वो सालों भर उस पौधे को यूज करते हैं, उस क्रॉप्स को यूज करते हैं खाने पीने के लिए। और ये जो प्रोजेक्ट है वो कहाँ पे हुआ है? तो लक्षद्वीप में, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। और पीएम मोदी ने जो है काफ़ी अप्रिसिएट किया है ये न्यूट्री गार्डन प्रोजेक्ट को, ठीक, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। और आप भी जो है ऐसा प्रोजेक्ट अपने आसपास के एरिया में, अगर घर के आसपास का एरिया खाली है तो वहाँ पे आप न्यूट्रिएंट रिच क्रॉप जो है रोप सकते हैं। अगला है आपका फर्स्ट वाटर बॉडी सेंसस, पहला वाटर बॉडी सेंसस किया गया और इसमें जो है वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा वाटर बॉडीज हैं, कितने? सात लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ अस्सी। तो आप बस इसको ध्यान रखिएगा कि पहला वाटर बॉडी सेंसस हुआ, उसमें वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा वाटर बॉडीज हैं। और दूसरे स्थान पे कौन है? तो दूसरे स्थान पे उत्तर प्रदेश है और तीसरे पे आंध्र प्रदेश है। ये सीरीज है तो इसको ध्यान रखिएगा, पहला दूसरा ही ध्यान रखिए, इसी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगला है आपका UAE to host world largest IUCN World Conservation Congress 2025। यानी यूएई जो है इस बार का यूएनएफसीसी कॉन्फ्रेंस जो है उसको होस्ट कर रहा है। ठीक, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि world largest IUCN World Conservation Congress 2025 कौन होस्ट कर रहा है? तो यूएई होस्ट कर रहा है। तो इस वीडियो में एनवायरनमेंट से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उसको मैंने कवर किया है। होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा और जिसने भी ये पूरा वीडियो देखा है मुझे नहीं लगता है कि इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन एनवायरनमेंट से पूछा जाएगा। तो आप वीडियो के साथ बने रहिए और आपको अगर वीडियो पसंद आता है तो please like share and subscribe to my channel. Thank you.